रोईत सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगा अनकंडिशनल माफी सबसे पहले है और दूसरा आप बोलिए कि आप आंदोल उनको वापस ले रहे हैं क्योंकि इससे कम पर देश नहीं मानेगा आपसे आपने भारत के लोगतंत्र को गंतंत्र दिवस के दिन सर्मशार किय देखिए दिपक भाई जिन लोगों ने सर्मशार किया है वो लोग ना तो किसान के हितेशी है ना राच्ट के हितेशी हैं सर हो तो गया ना आप लोगों की जित के चलते गंतंत्र दिवस के दिन देश की बदनामी हो गई ना अब आप कुछ हैं देखिए हमारी जित तो केवल अपने पतिगारों के लिए न्यायक की लड़ाई लेंटे के लिए थी हमारी जित ना तो ऐसी थी कि हम देश को कभी सर्मशार करें ना कभी कर सकते यह हमारे खून में नहीं है जिन लोगों ने क्या था वो दिखाई दे रहा है आई टी ओपर बच्चों को आगे खड़ा किया जा रहा है पुलिस से बचने के लिए इससे ज्यादा शर्मिंदी की बात और क्या हो सकती है अन दाता अपने बच्चों को आगे कर रहे है पुलिस कॉंस्टेबल को पीटा करना चाते हैं मेरे भाईया आप भी तो चित कर रहे थे कि नहीं हम तो गंटन्तर दिवस मनाएंगे लीजे मन गया कि देखें गंटन्तर दिवस पे हमारे कोई भी ऐची घितना हमारी तरफ से ना होने की हमने पूरी प्रतिबंदत आती लेकिन कुछ चुलिए प्रतिबंद चाहिए अब इस अंदोलन का कोई और चिति नहीं रह गया कि दिशा भटक चुका है जो अंदोलन देश के लोगतंतर को शर्मचार करते जो समयधानिक व्यवस्ता को ना माने उस अंदोलन के रहने का कोई और चिति नहीं है तीपक भाई यही तो वो लोग चाहते थे जिन कई बार कहाता कि आपके अंदोलन मेंसे लोग घुज गए हैं आप तो मानने को तैयार नहीं थे आप कह रही थी सरकार हमको बदनाम कर रही है दोनों तरफ चित भी मेरी और पद भी मेरी रोई जाकर जी नहीं हो सकता देश के लोग समझते हैं देश के स्वाबी मान से ज्य ने भी किया वो किसानी तेशी नहीं है वो बहुत शर्मनाथ है और मैं दिल से नतमत तक होके राज़के पती यह अपमान एने रही है और सेहा नहीं दा सकता